नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मौनी अमावस्या पर मौन रहकर पवित्र नदी, सरोवर या जल कुंड में स्नान करने का, दान करने का विशेष महत्व है। माना जाता है कि मौनी अमावस्या पर दान करने से, स्नान करने से व्यक्ति के सारे पाप मिट जाते हैं, मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। तो मौनी अमावस्या के दिन प्रयागराज के संगम में स्नान करना बहुत ही लाभकारी माना जाता है। तो इस साल मौनी अमावस्या को तिथि को लेकर थोड़ी कंफ्यूजन है। देखिए 21 जनवरी को मनाया जाएगा, कुछ कहते हैं 22 जनवरी को, लेकिन हम अगर पंचांग की माने तो शनिवार 21 जनवरी की सुबह छः बजकर सोलह मिनट से अगले दिन यानी कि रविवार 22 जनवरी की रात दो बजकर बाईस मिनट पर अमावस्या तिथि समाप्त हो जाएगी। अब उदया तिथि 21 जनवरी को है, इसलिए इसी दिन अमावस्या मनाई जाएगी। स्नान दान का शुभ मुहूर्त क्या है? देखिए 21 जनवरी की सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर बावन मिनट के बीच आप स्नान कर सकते हैं। दान धर्म से जुड़े कार्य भी करने का शुभ रहेगा इस दिन। पवित्र नदी या कुंड में स्नान करने के बाद जरूरतमंद को आप खाने पीने की वस्तु या फिर जैसे ठंड का मौसम है उससे बचने के लिए कंबल, गुड़, तिल का दान जरूर करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः या फिर ओम नमः शिवाय का खूब जप कीजिएगा। अगर हम धार्मिक मान्यताओं की माने तो मौनी अमावस्या पर पितरों का तर्पण करने से उनकी आत्मा को शांति मिलती है और पितरों का आशीर्वाद भी मिलता है। तो चलिए जानते हैं इस अमावस्या पर आप कौन-कौन से महाप्रयोग कर सकते हैं।
पितृदेवों से संबंधित दान करना, तर्पण करना इस दिन विशेष फल देते हैं और इस दिन विशेष प्रयोग करके आप जीवन की परेशानियों से बाहर निकल सकते हैं। तो आज हम आपको लाल मिर्च से जुड़े हुए कुछ खास प्रयोग बताएंगे जो इस अमावस्या के दिन कर लें तो जीवन की मुश्किलों से आसानी से बाहर निकल आएंगे।
कभी-कभी शत्रु इतने परेशान करते हैं कि लगता है जैसे अब बचने के कोई रास्ते ही नहीं है। आप परेशान हैं, आखिर कैसे उन तमाम परेशानियों से बाहर निकलें? जीवन की समस्याओं को दूर करने के लिए अक्सर टोने टोटके का भी सहारा लेते हैं और यह टोटका कभी कारगर सिद्ध हो जाता है, क्योंकि अक्सर देखा गया है बहुत बार आप डर भी जाते हैं, पर डरिए मत, क्योंकि टोने टोटके अगर किसी ने कुछ किया है या कोई लोग बहुत ज़्यादा आपको परेशान कर रहे हैं तो उनसे बाहर निकलने के रास्ते भी बताए गए हैं। वैसे तो लाल मिर्च का टोटका, लाल मिर्च हर किसी के घर में होता है और आपको लेना है लाल सूखी हुई मिर्च। तो खाने के साथ कई टोटके भी काम आते हैं लाल मिर्च के। घर गृहस्थी से जीवन में जुड़ी हुई तमाम परेशानियों से भी बाहर निकलने में मदद करता है ये मिर्च और कर्ज से भी छुटकारा दिलाता है। तो आज हम आपको लाल मिर्च के पांच प्रयोग बताएंगे जो आपके जीवन की बहुत सारी मुश्किलों से आपको बाहर निकालेंगे।
तो खाने में जितना ज़्यादा जो टेस्ट है उसको बढ़ाता है खाना का लाल मिर्च, उतना ही ज़्यादा आपके जीवन की समस्याओं से भी बाहर निकालता है। और लाल मिर्च का टोटका शत्रुओं को परास्त करने के लिए बहुत कारगर होता है। अगर आपको बहुत मेहनत करने के बाद सफलता ना मिले तो लाल मिर्च का ये टोटका आप ज़रूर करें। आपको हमें हर वक्त लगेगा जैसे हाँ सब कुछ अब मेरे साथ अच्छा हो रहा है। अगर आपके जीवन में लगातार समस्याएं या बाधाएं आ रही हो तब एक छोटा सा काम कीजिएगा। रात में सोने के पहले, शनिवार की रात सोने के पहले एक बर्तन में पानी ले लें। बर्तन कोई भी हो सकता है, ग्लास है, कटोरी है, मग है, बाल्टी है, कुछ भी ले लें। अब इस पानी में 21 लाल मिर्च के बीज डाल दें, यानी कि एक लाल मिर्च ले लें, उसमें से बीज निकालिए, 21 दाने उसमें से निकाल लें और उसको उस पानी में डाल दें। और सोते समय इस बर्तन को अपने सिरहाने यानी बेड के ठीक नीचे जहाँ पे सर रखते हैं वहाँ पे रख दें। सुबह उठने के बाद इस बर्तन को उठाइए जिसमें आपने रखा है बीज डालकर। अब इसको अपने ऊपर से 7 बार उल्टा उतार लें, यानी आपको बाएं हाथ में लेना है और अपने सर से 7 बार उल्टा वार लेना और घर से बाहर फेंक दें और बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। आप देखिएगा आपके जीवन की जो समस्याएं हैं, जो बाधाएं हैं, वो समाप्त हो जाएगी। अब एक और छोटा सा प्रयोग, कई बार क्या होता है शत्रु विरोधी बहुत परेशान करते हैं, रातों की नींद खो जाती है। तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिएगा, शनिवार की शाम आपको चाहिए होगा 5 लाल मिर्च और इसके साथ ही थोड़ा सा सरसों के दाने, पीली सरसों, थोड़ा सा नमक। अब अपने दुश्मन का नाम लेते हुए, या फिर अगर आपके ऊपर किसी ने कुछ टोना टोटका किया है, आपके घर परिवार पर किसी ने कुछ किया है, तो इसका नाम लेते हुए अपने सर से या बच्चों के सर से आप घुमा लें, कम से कम 7 बार या 3 बार, और फिर इसको आप घर से बाहर ले जाकर फेंक दें। लेकिन आप खुद पीड़ित हैं, अगर आपको लगे कि दुश्मन बहुत परेशान कर रहे हैं आपके व्यापार स्थल पर, या फिर आपके आप जॉब करते हैं वहाँ लोग लगे हुए हैं, आपके पड़ोसी परेशान कर रहे हैं, आपके घर परिवार के लोग परेशान कर रहे हैं, तब 5 लाल मिर्च आप लीजिएगा सूखी हुई, एकदम साबुत, टूटी फूटी हुई मत लीजिएगा, और दुश्मन का नाम लेते हुए अपने सिर से 5 बार घुमाइए उल्टा, और बाहर घर से बाहर निकले, मिट्टी में गड्ढा करें और गड्ढे में उसको डालकर आप मिट्टी दबा दें। तो गड्ढे में लाल मिर्च दबाने से क्या, जब दबाइएगा उसके पीछे मुड़कर मत देखिएगा, और यह टोटका आपके जीवन से शत्रुओं का नामो निशान मिटा देगा। बहुत सिंपल है, लेकिन इसका आपको क्विक रिजल्ट मिलेंगे। तो ये प्रयोग आप ज़रूर करें, क्योंकि ये आपके जीवन से शत्रुओं का नाश करता है, शत्रुओं को समाप्त करता है।
लाल मिर्च के बहुत सारे टोटके होते हैं और उन्हीं में से एक और, देखिए कई बार क्या होता है, आप कर्ज में फंस जाते हैं या फिर आपका पैसा किसी ने ले लिया, वो अब वो देना ही नहीं चाहता, आप परेशान हैं, घर में बहुत ही ज़्यादा परेशानी बढ़ गई है, लेकिन गया हुआ पैसा वापस कैसे आए, कैसे आपके ही धन आपको नहीं मिल पाते, तब आप मुश्किल में पड़ जाते हैं। तो उन धन को प्राप्त करने के लिए, जो आपका है उसको वापस लेने के लिए आप रोज जो जल देते हैं भगवान सूर्य को, जल देते समय आप जल में इक्कीस दाने लाल मिर्च के या फिर एक चुटकी उठा लें। अब चुटकी में जितना भी आ जाए उसको गिनिएगा मत और उसको जल में डालकर भगवान सूर्य को अर्पित करें। लगातार 21 दिन तक अर्पित कर सकते हैं। अगर 21 दिन तक ना कर पाए अर्पित तो आप, आपके बदले में भी कोई कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये प्रयोग जब कीजिएगा तो भगवान सूर्य से आप अपनी समस्या कहिएगा और उनसे प्रार्थना कीजिएगा कि जीवन में जो मुश्किलें हैं, जो धन की समस्या है, उनसे आपको मुक्ति दिलाए, आपको धन की मुश्किलें अब और परेशान ना करें। तो जब बिजनेस अच्छा ना चले, व्यापार में एकदम घाटा हो रहा हो, तब मिट्टी का तीन दिया ले लें। एक दीपक में पीली सरसों रखें, दूसरे में काला तिल रखें, साबुत नमक रखें और साबुत धनिया रखें और हर दीपक में एक एक लाल मिर्च डाल दें। यानी तीनों दीपक में आपको थोड़ा थोड़ा सब कुछ ले लेना है और उसमें एक एक लाल मिर्च डाल दें। अब इन तीनों ही दीपक को, अगर दीपक नहीं है, मिट्टी का दीपक मिलना वैसे आसान है, आपको मिल जाएगा, तो आप अपने उससे हाथ से भी घर में बना सकते हैं और अपने व्यापार वाली जगह में रख दें, यूँ ही पड़े रहने दें। आप देखिएगा आपके काम के व्यापार की जो बाधाएं हैं, जो मुश्किलें हैं, वो समाप्त हो जाएगी और आपका व्यापार चलने लगेगा। बहुत सिंपल है। और साथ ही काम की बाधाओं को दूर करने के लिए लाल मिर्च के 21 दाने को लेकर आप एक बर्तन में पानी भर के डाल दें और अपने ऊपर से सात बार वार कर इसे रोड के ऊपर भी फेंक सकते हैं। इससे भी आपके काम धंधे में जो मंदी है वो समाप्त हो जाती है और चलने लगती है। तो समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए लाल मिर्च और लाल मिर्च के बीज बहुत ही ज़्यादा अचूक फल देते हैं और आपको इसके रिजल्ट भी बहुत जल्दी मिलते हैं। तो ये वाला प्रयोग आप कर सकते हैं, इससे आपके जीवन की समस्त परेशानियों से आपको बाहर निकलने में मदद मिलेगी। तो लाल मिर्च का जो टोटका है हर कार्यों की बाधाओं को दूर करता है। अगर आपके घर में बच्चे हैं, जल्दी जल्दी नज़र दोष हो के पीड़ित हो जाते हैं, नज़र लग जाता है, तब लाल मिर्च लीजिए तीन। अब जो बच्चे पीड़ित हैं उनके ऊपर से तीन बार वार कर जलती हुई चूल्हे में डाल दें या फिर आप कहीं पर जलाने की व्यवस्था करें, वहाँ पर जला दें। तो ऐसा करने से बच्चे नज़र दोष से बचे रहेंगे और वो जल्दी ठीक हो जाएंगे।
कई बार क्या होता है, आपके घर में लोग बीमार होते हैं, एक के बाद एक लोग बीमार हो जाते हैं, बीमारी पीछा ही नहीं छोड़ती। तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा और एक बार भी ये प्रयोग कर लें तो आपके घर की समस्त परेशानियाँ समाप्त हो जाती है। आपको चाहिए होगा सात लाल मिर्च, थोड़े से काले तिल, सात जायफल, छोटा सा फिटकरी का छोटे छोटे सात टुकड़े। अब सब कुछ एक लाल कपड़े में बांध लें। अब इसकी पोटली बना लें और अपने घर में रख दें शनिवार की रात, और अगले दिन सुबह घर से बाहर निकलते हुए भगवान का ध्यान कर प्रार्थना करें, हे प्रभु हमारे कष्टों को दूर करें, सुख समृद्धि दें, और पोटली को किसी पीपल के पेड़ की जड़ में दबा दीजिए। पीछे मुड़ के मत देखिएगा, आपकी परेशानियां आपके घर से दूर जा जाती हुई आपको नजर आएगी। तो ये प्रयोग भी आप जरूर करें, जीवन की समस्त परेशानियों से बाहर आने में ये मदद करेगा। और इस इसको करने के बाद आपको और कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये ये प्रयोग एक बार में ही फल देने लगता है और एक बार में ही आपको रिजल्ट भी इसके मिलने लगेंगे। तो लाल मिर्च के प्रयोग आपके जीवन की समस्त समस्याओं से बाहर निकालता है। अगर व्यापार ना अच्छा चले, लोगों बार बार आपके काम धंधे में नज़र लग जाए, तब ऐसे में आप एक छोटा सा काम कर सकते हैं। सात लाल मिर्च जो कच्ची वाली होती है, सूखी यहाँ पे नहीं लेनी है, सात लाल मिर्च ले लें, एक नींबू ले लें। अब इसको काले धागे के सहारे गूंथ लें, अपने व्यापार स्थल पर या घर के दरवाजे के बाहर टांग दें। हर सप्ताह चेंज करना है कि जो मुश्किलें हैं वो समाप्त हो जाती है और किसी भी तरह के नज़र दोष से आप बचे रहते हैं। वैसे भी नींबू जब आप टांग देते हैं मिर्च के साथ तो दरिद्रता रूपी जो परेशानी है वो दूर ही रहती है और बाहर से वो संतुष्ट होकर हट जाती है। अगर कर्ज में फंसे हैं बहुत ज़्यादा या फिर कोई आपका पैसा लेकर फंस बैठ गया है, दे नहीं रहा, तब धन की मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए आप भगवान सूर्य को एक लोटा जल में एक चुटकी लाल मिर्च के बीज या फिर ग्यारह बीज लेकर आप उसको डालकर लगातार शुरू करिए। आप रविवार के दिन से शुरू कीजिएगा और लगातार 21 दिन या 27 दिन तक दीजिए। आप चाहे तो लंबे समय तक दे सकते हैं और उनसे प्रार्थना करें धन प्राप्त करने के लिए, तो वो आपको मिलने लगेगा। क्योंकि भगवान सूर्य सर्वती साक्षी भूतम है, सब कुछ देखने सुनने वाले देव हैं। और लाल मिर्च का प्रयोग जब दुकान ना चले, बंधी दुकान है, तो हमने आपको बताया है पानी में डालकर फेंकना है लाल मिर्च के बीज, उसको भी कीजिएगा, आपको इसके बेनिफिट जरूर मिलेंगे। हम आपसे विदा लेते हैं। लाल मिर्च हर हाल में आपको हर समस्या से राहत दिलाएगा। धन्यवाद।